नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्ण, आप देख रहे हैं medical guruji यूट्यूब चैनल को। आज हम बात करेंगे nurokind gold RF capsule के बारे में। आपने कभी ना कभी इस कैप्सूल के बारे में ज़रूर सुना होगा। ये मल्टीविटामिन और मिनरल्स कैप्सूल्स आते हैं। अगर आपको ताकत की कमी रहती है, कमजोरी सी महसूस होती है, कुछ काम करने का मन नहीं करता, हाथ पाँव में भड़कावन रहती है, आंखों के नीचे काले काले घेरे रहते हैं, ब्लड की कमी रहती है, विटामिन की कमी रहती है, फोलेट की कमी रहती है, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें ताकि आप इस nurokind gold कैप्सूल के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले पाएँ और इसका अधिक से अधिक लाभ उठा पाएँ। जो भी हमारे चैनल medical guruji पर नए सब्सक्राइबर्स आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाली सभी मेडिकेशन वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। सबसे पहले बात करते हैं कंपनी के बारे में, इसे किस कंपनी ने बनाया है। इसे आपकी मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल कंपनी ने बनाया है। अब बात करते हैं कंपनी ने इसके अंदर क्या क्या चीज़ें डाली हुई हैं, किन सॉल्टों से मिलकर बनी होती है। कंपनी ने बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर मिलाई हुई हैं। आप देख सकते हैं इसके अंदर नियासिनामाइड मिलाया हुआ है पच्चीस एम जी। दूसरा हमारा विटामिन बी सिक्स मिलाया हुआ है, विटामिन बी सिक्स हमारा वन एम जी होता है। और क्या कहते हैं, आपकी बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर मिलाई हुई हैं। आपकी विटामिन डी थ्री इसके अंदर मिलाया हुआ है, दो सौ आई यू यानी कोलीकैल्सीफेरॉल के नाम से हम जानते हैं। इसके अंदर हमारा विटामिन बी नाइन मिलाया हुआ है, फॉलिक एसिड आप सब जानते हैं, फॉलिक एसिड हमारा मेगालोब्लास्टिक एनीमिया में काम करता है। अगर आपको फॉलिक की कमी, एसिड की कमी रहती है, यानी पोषण की कमी रहती है, तो इसका इस्तेमाल किया जाता है एज ए डाइटरी सप्लीमेंट इसका इस्तेमाल किया जाता है। विटामिन बी नाइन की कमी, विटामिन बी नाइन को हम फॉलिक एसिड भी कहते हैं, उसकी कमी रहती है तो इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर कोलीकैल्सीफेरॉल यानी विटामिन डी थ्री जिसे हम कहते हैं, अगर आपको उसकी कमी रहती है तो उसका इस्तेमाल किया जाता है एज ए डाइटरी सप्लीमेंट। थकान में इसका इस्तेमाल किया जाता है, मांसपेशियों की कमजोरी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर मांसपेशियों में खिंचाव रहता है, कमजोरी रहती है, तो डॉक्टर इसे साथ में इस्तेमाल करते हैं as a multivitamin, as a ताकत के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर क्या कहते हैं, डिप्रेशन को भी कभी कभार कम करने के लिए मल्टीविटामिन का इस्तेमाल किया जाता है। पाँवों में भड़कावन के लिए, पाँवों में भड़कावन चलती, कुछ काम करने का मन नहीं करता, हाथ पाँव टूट टूटे से लगते हैं, आंखों के नीचे काले घेरे रहते हैं, तो इसका इस्तेमाल किया जाता है। विटामिन बी थ्री नाइसिन मैंने आपको बताया था, बहुत तरह की झुर्रियों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और क्या कहते हैं, इसके अंदर हमारा विटामिन के साथ आयरन भी होता है, जिंक भी होता है, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर मिली होती है। जिंक आप सब जानते हैं हमारी इम्यूनिटी के साथ साथ क्या कहते हैं, दस्तों में भी इस्तेमाल किया जाता है zinc as a dietary supplement. Zinc की जो बीमारियाँ होती हैं उनको सही करने के लिए, एनीमिया के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है सही करने के लिए। अब बात करते हैं इसकी डोज़ के बारे में, क्या इसकी डोज़ होगी। अगर आपके उम्र पंद्रह साल से अठारह साल के बीच में है तो सुबह शाम डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। खाना खाने के बाद एक एक कैप्सूल आपको लेना होता है। अगर अडल्ट डोज के बारे में बात की जाए तो डॉक्टर कभी कभार इसे दो बार से तीन बार भी डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। कभी कभी कभार डॉक्टर इसे एज ए डाइटरी सप्लीमेंट दिन में एक बार रात को सोते समय भी इसे प्रिस्क्राइब करते हैं खाना खाने के बाद।
अब बात करते हैं कितने रुपए की मार्केट में अवेलेबल है, आप इसे किस प्रकार से खरीद सकते हो। मार्केट में आपको नब्बे रुपये से लेके और नाइन्टी सेवन या नाइन्टी से लेके नाइन्टी सेवन रुपये के बीच में आपको ये देखने को मिलेगा। आप इसे किसी भी मेडिकल शॉप, रिटेल शॉप या फिर ऑनलाइन भी इजीली मंगा सकते हैं। बहुत सारी साइटें आती हैं, उनसे भी आप इसे मंगा सकते हैं। अब बात करते हैं पर कैप्सूल की कीमत मैंने आपको बता दी आठ से नौ रुपये के बीच में देखने को मिलेगी। अलग अलग मार्केट में अलग अलग नामों से देखने को मिल सकता है, जैसे कि nurokind के नाम से आता है, डेली ओडी के नाम से आता है, या फिर बहुत अलग अलग नामों से अलग अलग आपको ब्रांड देखने को मिल सकते हैं। जो कंपोजिशन सेम देखने को मिलेगी, मल्टीविटामिन जो देखने को मिलेंगे वही सारे सॉल्ट देखने को आपको मिलेंगे। विटामिन आपके कॉलीकैल्सीफेरॉल वगैरह या फिर जिंक वगैरह आपको इसमें देखने को मिलेगी। अगर एक्सपायरी के बारे में बात की जाए तो उसमें हमें दो साल की एक्सपायरी देखने को मिलती है। अगर साइड इफेक्ट के बारे में बात की जाए, अगर आपको उस कैप्सूल को लेने के बाद किसी प्रकार की एलर्जी दिखाई देती है, किसी प्रकार की घबराहट, चक्कर, किसी प्रकार के रैशेज दिखाई देते हैं, तो तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। बिना डॉक्टर के परमिशन के कोई मेडिसिन खुद से ना लें। डॉक्टर आपकी मेडिकेशन हिस्ट्री के अकॉर्डिंग ही दवाई प्रिस्क्राइब करता है। तो कोई भी मेडिसिन लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। हमारा चैनल किसी प्रकार से सेल्फ मेडिकेशन यानी खुद से दवाई लेने की सलाह बिल्कुल नहीं देता है। हमारा चैनल सिर्फ आपकी नॉलेज पर्पज़ के लिए ही वीडियो बनाता है। कोई भी अगर खुद से दवाई लेता है तो वो स्वयं जिम्मेदार होगा, हमारा चैनल किसी प्रकार से जिम्मेदार नहीं होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। हमें बताएं वीडियो कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा। अगर आप कुछ और अधिक जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। हम ऐसी वीडियो डालते रहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।